हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में अभी सुबह का टाइम है। यहाँ पर अभी सब सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी इधर से चोर गुजर रहा होता है।
अरे आज मैं क्या करूं, आज तो लगता है चोरी नहीं कर पाऊंगा, सारे गांव वाले जग गए हैं, क्या करूं। अरे अरे वाह, अरे ये क्या, यहाँ पर तो सारा परिवार घोड़े बेचकर सो रहा है, यहाँ पर चोरी करना तो बहुत ही आसान होगा। अरे लगता है आज का दिन मेरे लिए बहुत ही अच्छा है, लगता है आज मैं अमीर होने वाला हूँ। चलो चलो मैं जल्दी जाता हूँ, चोरी करता हूँ, नहीं तो ये सब जग जाएंगे।
ये बोलकर जल्दी जल्दी चोर घर में घुसने लगता है।
चलो मैं आराम से जाता हूँ, नहीं तो जग जाएंगे ये सब। कैसे सो रहे हैं, आज तो मजा आ जाएगा चोरी करके यहाँ पर। <laughs> चलो मैं देखता हूँ, यहाँ पर तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। गमले में देखता हूँ, शायद इसमें हो। अरे इसमें भी कुछ नहीं है। चलो कोई बात नहीं, अभी तो पूरा घर पड़ा है ढूंढने के लिए। अरे बाप रे, ये तो जग गई। चलो मैं छुपता हूँ, नहीं तो ये मुझे देख लेगी। चलो मैं यहीं पर छुप जाता हूँ। अरे अरे आवाज़ नहीं आ रही है, लगता बस वो खांस रही थी, मैं तो डर ही गया। <laughs> चलो ये तो फिर से सो गई, चलो मैं जाता हूँ जल्दी से। अरे वाह, कबड़ में देखता हूँ, इसमें तो ज़रूर खजाना होगा।
और फिर चोर कबड़ को खोलने लगता है।
अरे ये क्या, इसमें तो कपड़े भी नहीं है। चलो इसमें देखता हूँ। अरे चलो कुछ तो है इसके अंदर। अरे ये क्या है, इसके अंदर क्या है? अरे इतनी बड़ी पोटली, चलो देखता हूँ आखिर इसके अंदर क्या है, कहीं खजाना वजाना तो नहीं है। ये तो बहुत ही भारी है, लगता मेरा जेब भरने वाला है। अरे वाह, इतने सारे खजाने, मैंने तो इसकी उम्मीद भी नहीं की थी। अरे अरे धीरे बोलता हूँ, नहीं तो जग जाएंगे ये सब। अरे वाह, आज तो मैं अमीर हो गया हूँ। चलो भाई जल्दी से इसे बेचने का इंतजाम करता हूँ, चलो निकलता हूँ, नहीं तो जग जाएंगे ये सब।
ये बोलकर चोर जल्दी जल्दी भागने लगता है। और फिर तभी रास्ते में गैया आ जाती है।
अरे ये भुक्कड़ गैया अभी तक यहाँ पर है, इसने तो मुझे देख लिया है। अरे मैं भी ना, ये क्या बताएगी किसी को। चलो मैं जाता हूँ। अरे भाग, अरे भाग गैया, मेरे रास्ते में क्यों आ रही है? अरे हट हट हट, चल चल हट हट। अरे ये यहाँ पर क्यों आ रही है? और ये बदमाश गैया तो मेरे पीछे ही पड़ गई है। चलो मैं भागता हूँ यहाँ से। आ, अरे बाप रे, मेरी कमर, इसने मेरी कमर तोड़ दी। आ,
और यहाँ पर चोर जमीन पर धड़ाम से गिर पड़ता है।
अरे बाप रे, मेरी कमर, इसने तो मेरी कमर तोड़ दी।
और यहाँ पर स्वीटी की आँख खुल जाती है। हाँ, अरे ये तो गैया की आवाज है, लगता है वो आई है। चलो मैं जाके देखती हूँ। ये तो सुबह सुबह ही आ जाती है, चलो मैं जाके मिल लेती हूँ उसे। अरे मंजली तुम हो क्या? अरे हाँ, ये तो वही है, यहाँ पर क्या कर रही है? अरे
अरे बाप रे, चलो अच्छा हुआ मैं इधर छुप गया, नहीं तो वो तो लड़की मुझे देख ही लेती। आह, इस गैया ने तो मेरी कमर तोड़ दी।
तुम तो फिर से चाची के गमले खाने लगी हो, अभी वो देखेंगे तो तुम्हें बहुत ही डांटेंगी, तुम क्या कर रही हो? ये गमले मत खाओ, ये चाची ने बहुत ही मेहनत से उगाए हैं। रुक जाओ, मैं तुम्हारे लिए अभी घास लेकर आऊंगी, ठीक है ना? क्या हुआ, तुम इतना चिल्ला क्यों रही हो, क्या बात है? अली हाँ बताओ, मैं तो वही पूछ रही हूँ, कहाँ जा रही हो तुम? रुको, कहाँ जा रही हो तुम? अली कहाँ जा रही है, क्या है उधर? अरे ये कौन है?
ये तो वही चोर है जो हमारे घर में चोरियां करता रहता है। अरे ये तो यहाँ पर छुपा बैठा है, चलो मैं जाके सबको जल्दी से बता देती हूँ।
चाची चाची जल्दी उठिए, जल्दी उठिए, मत सोइए, जल्दी से उठिए। मम्मी मम्मी आप भी उठिए। चाचू उठिए ना, कोई नहीं उठ रहा, जल्दी उठिए ना। अरे क्या हुआ स्वीटी? अरे हाँ स्वीटी बताओ क्या हुआ? अरे आप सब जल्दी उठिए तभी तो मैं बताऊंगी, उठिए।
हाँ अरे क्या हुआ स्वीटी, क्यों इतनी सुबह सुबह शोर कर रही हो भाई? उठता हूँ।
चलो स्वीटी अब तो बता दो क्या बात है, किसने हमें जगाया है और इतनी परेशान क्यों दिख रही हो तुम, बताओ।
अरे हाँ चाची, मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि वो चोर यहीं पर है, वहाँ पर छुपा हुआ है झाड़ियों में। और हाँ उसने हाथ में कुछ जेवर लिए हुए थे, मैंने देखा लाल लाल कपड़े में। क्या स्वीटी तुम भी, वो सुबह सुबह चोर थोड़ी ना आते हैं, वो रात में आते हैं। तुम भी ना लगता है सपना देखकर उठी हो, चोर आया है। <laughs>
अरे हाँ स्वीटी, तुम्हारे चाचू सही बोल रहे हैं, चोर रात को आते हैं, सवेरे थोड़ी ना आते हैं। अरे लेकिन स्वीटी की बात सुन लो, आखिर वो कह क्या रही है।
अच्छा ठीक है, मैं जाके देख कर आता हूँ कि क्या सच में चोर झाड़ियों में छुपा हुआ है। चलो स्वीटी बताओ मुझे कहाँ छुपा हुआ है चोर, चलो दिखाओ मुझे। बताओ स्वीटी तुमने चोर को कहाँ देखा?
अरे चाचू धीरे बोलिए, वो वहीं पर छुपा हुआ है, चलिए देखिए।
अच्छा ठीक है, मैं यहीं से देखता हूँ।
और यहाँ पर सिद्धार्थ चढ़कर देखने लगता है।
अरे कहाँ है चोर, मुझे तो नहीं दिखाई दे रहा, कहाँ है? अरे ये तो यहीं पर है। अरे हाँ स्वीटी तो सही बोल रही थी, ये चोर तो यहीं पर है। अरे ये तो पिंकी जी के गहने हैं, इसने हमारे घर में चोरी कर भी ली, कैसे छुपा बैठा हुआ है बेशरम कहीं का। अरे बाप रे ये मच्छर भी ना। अरे वो लड़की चली गई क्या? अरे नहीं नहीं, मुझे थोड़ी देर छुप कर रहना चाहिए यहाँ पर। अरे पिंकी जी जल्दी आइए, जल्दी आइए, ये देखिए आपके गहने चोर चुरा कर बैठा हुआ है, जल्दी आइए। अरे क्या सिद्धार्थ जी आप सही बोल रहे हैं क्या? उस चोर ने मेरे गहने चुराए हुए हैं? अरे मैं उसे छोड़ूंगी नहीं, उसकी हिम्मत कैसे हुई? बताइए सिद्धार्थ जी कहाँ है चोर? अरे देखिए वहां पर। अरे मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, कहाँ है वो चोर, मेरे गहने? ऊपर से देखिए। अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ जी, अरे अरे आप सही बोल रहे हैं, इस चोर के पास तो मेरे गहने हैं, इसकी हिम्मत तो देखो।
<laughs> और फिर सब यहाँ पर बैठकर प्लान बनाने लगते हैं।
देखा, मैंने कहा था ना कि चोर वहीं पर छुपा हुआ है। बताओ चाचू हम क्या करेंगे, नहीं तो वो भाग जाएगा। अरे हाँ स्वीटी बेटा, मैं वही सोच रहा हूँ कि आखिर हम करें क्या। अगर उसके पास पिस्तौल या छुरी निकली तो वो हमें छोड़ेगा नहीं, नुकसान पहुंचा देगा तुम सबको। और मैं कुछ भी करके अपने परिवार को नुकसान नहीं पहुंचाने दे सकता हूँ, मुझे कुछ सोचना होगा।
अरे हाँ सिद्धार्थ, कुछ भी सोचो पर जल्दी सोचो, नहीं तो वो चला जाएगा। जल्दी सोचो ना, आखिर हम करें क्या?
सिद्धार्थ जी आपने कुछ सोचा क्या? अब हम क्या करें? वो मेरे गहने लेकर चला जाएगा, मेरे मायके के गहने। अरे हाँ, मेरे दिमाग में एक आइडिया आ गया है। मैं पीछे से जाकर उसके सर पे कुछ गिरा देता हूँ भारी चीज, फिर वो बेहोश हो जाएगा।
अरे हाँ सिद्धार्थ जी, ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है, बहुत ही अच्छा सोचा है आपने। चलिए चलिए,
आप सब मत जाइए, मैं अकेले जाता हूँ, ठीक है ना? मैं पीछे से गमला फेंकूंगा उसके सर पर, बेहोश हो जाएगा। आप लोग उसे बांध देना, ठीक है ना? मैं जाता हूँ जल्दी से। और ये कोई आवाज़ नहीं आ रही है, लगता है सब सो गए फिर से। <laughs> चलो मैं निकलता हूँ, ये तो बहुत ही अच्छा मौका है निकलने का। अरे बेटा ऐसे कैसे निकलोगे, रुक जा मैं तुम्हें बताता हूँ।
और फिर सिद्धार्थ मटकी को उसके सर पर गिरा देता है।
ओह मेरा सर, अरे बाप रे, मेरे सर पर क्या गिरा? ओह बहुत ही दर्द हो रहा है। ओह,
और फिर चोर बेहोश हो जाता है।
अरे चलो मैं अच्छे से देख लेती हूँ, मेरे सारे गहने मौजूद है ना? अरे हाँ ये भी है, ये भी है। हाँ चलो जान में जान आई, मेरे सारे गहने सही सलामत हैं सिद्धार्थ जी।
अरे सिद्धार्थ तुमने इसको बेहोश तो कर दिया, पर इसको तो होश अभी तक नहीं आ रहा है, क्या करें हम इसका, देखो तो सही।
भाभी आप चिंता मत कीजिए, इसको होश आने ही वाला होगा। अरे हाँ देखो हिल तो रहा है, लगता होश आ गया। ओह अरे मैं कहाँ पर हूँ? ओह अरे मेरे हाथ किसने बांध दिए? अरे खोलो मुझे, खोलो मुझे, मैं यहाँ पर कैसे आ गया? खोलो मेरे हाथ। अरे ओह, अरे ऐसे कैसे तुम्हें जाने दे, अभी तो मजा चखाना बाकी है। छोड़ दो मुझे, अगर मुझे गुस्सा आ गया ना मैं तुम सबको छोड़ूंगा नहीं। खोलो मेरा हाथ, जल्दी से खोलो, मैं बहुत ही खतरनाक हूँ। अरे देखो तो सही, रस्सी जल गई पर अकड़ अभी तक नहीं गई है। तुम्हें क्या लगता है भाई कि तुम कुछ करने की हालत में हो? <laughs>
अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ जी, इसे छोड़ना मत, कैसे मेरे गहने उड़ाने के प्लान बना रहा था।
वो तो अच्छा हुआ कि स्वीटी ने देख लिया। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, आज के बाद मैं चोरी नहीं करूंगा, ठीक है ना? मुझे छोड़ दो जल्दी से, मुझे जाने दो। हाँ हाँ तुम चिल्लाते रहो। अच्छा भाभी मैं पुलिस के पास जा रहा हूँ, आप सब इसका ख्याल रखना, इसे भागने मत देना, ठीक है ना? अरे ये लोग तो बातों में बिजी हो गए हैं, चलो मैं जल्दी से अपना रस्सी खोलने की कोशिश करता हूँ। अरे हाँ हाँ खुल तो रहा है, खुल तो रहा है, चलो चलो खुल जा, खुल जा, खुल जा। चलो ढीला तो हो गया है, थोड़ा सा और बाकी है।
अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ, तुम चिंता मत करो, तुम जाकर पुलिस को बुला कर लाओ, हम इसका ख्याल रखेंगे, इसे कहीं भागने नहीं देंगे, ठीक है ना? तुम जल्दी से जाओ और पुलिस वाले को जल्दी से बुलाकर इसे अरेस्ट कराओ।
अरे वाह, मेरी रस्सी तो खुल गई, चलो मैं भागता हूँ।
और फिर चोर जल्दी जल्दी भाग जाता है वहाँ से।
अरे भाभी ये चोर तो भाग रहा, मुझे पकड़ना होगा, रुक जा रुक जा चोर।
अरे सिद्धार्थ जी रहने दीजिए, मत जाइए उसके पीछे, वो तो एक नंबर का चोर है, वो फिर से आकर चोरी करेगा, फिर हम उसे बाद में पकड़ लेंगे। सिद्धार्थ जी वापस आ जाइए, पता नहीं उसके जैसे वहां पर कितने होंगे। अरे हाँ सिद्धार्थ वापस आ जाओ, तुम उसे नहीं पकड़ पाओगे।
हो, अरे मैं उसका पीछा कर ही रहा था, पता नहीं अचानक से कहाँ छुप गया, मैं उसे नहीं पकड़ पाया, मुझे माफ कर दीजिए।
दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.